यात्रियों की सुविधाओं के लिए अब कानपुर सेंट्रल पर बहुत जल्द एसी स्लीपिंग पॉड लगने वाला है और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, ये वही एसी स्लीपिंग पॉड हैं जो कानपुर सेंट्रल पर आ चुके हैं और इन्हें बहुत जल्द यात्रियों की सुविधाओं के लिए लगाया जाएगा। इसके लिए एक रूम निर्धारित किया जा रहा है जहां पर ये छोटे-छोटे स्मॉल स्लीपिंग पॉड लगाए जाएंगे, उन्हें सेट किया जाएगा और यात्री इन स्लीपिंग पॉड में बैठकर, लेटकर, सोकर अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं। अक्सर सफ़र करते समय हमें अपनी ट्रेनों का इंतज़ार करना पड़ता है, लेकिन वो इंतज़ार या तो प्लेटफॉर्म पर होता है या फिर एसी रूम में जाकर हमें करना होता है, उसके लिए हमें पेड भी करना पड़ता है। लेकिन बहुत सी जगहों पर यात्रियों की संख्या जब बढ़ जाती है तो फिर एसी का जो वेटिंग रूम होता है वहां पर एंट्री नहीं हो पाती है और लोग परेशान होते हैं। लेकिन उन तमाम परेशानियों को ध्यान में रखते हुए अब कानपुर सेंट्रल पर ये व्यवस्थाएं की जा रही हैं कि छोटे-छोटे एसी के कंपार्टमेंट, जिन्हें आप स्लीपिंग पॉड भी कह सकते हैं, ये यहाँ पर मौजूद हैं और इन्हें मंगा लिया गया है और बहुत जल्द इन्हें यहाँ पर असेंबल किया जाएगा। इस स्लीपिंग पॉड की खासियत ये है कि इस स्लीपिंग पॉड में दो लोग आसानी से लेट सकते हैं, इसमें बैठ सकते हैं और इसमें तमाम तरीके की सुविधाएं भी मौजूद हैं। हम आपको दिखाना चाहेंगे कि ये स्लीपिंग पॉड काफ़ी कंफर्ट है और तस्वीर अंदर से आप देख सकते हैं कि स्लीपिंग पॉड में एसी की व्यवस्था है, लाइट की व्यवस्था है, चार्जिंग की व्यवस्था है। आप अपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं, अपने लैपटॉप को चार्ज कर सकते हैं। यहाँ तक कि इसमें फायर की भी सुविधाएं दी जा रखी हैं कि अगर कोई समस्या होती है तो यात्री परेशान नहीं होगा और कम जगह में दो लोग, तीन लोग इस पॉड के अंदर बैठ सकते हैं और वातानुकूलित जो माहौल है उसको एडजस्ट करेंगे, उसमें रहेंगे, उन्हें किसी वेटिंग रूम में नहीं जाना पड़ेगा। इसके लिए उन्हें कुछ कॉस्ट पेड करनी पड़ेगी, लेकिन अभी इसके लिए काम चल रहा है। हमारे साथ यहाँ पर रेलवे के कुछ लोग हैं, उनसे बात कर लेते हैं। सर, ये बताइए कि ये जो स्लीपिंग पॉड है, इधर आ जाइए, ये जो स्लीपिंग पॉड है ये किस तरीके से ये सुविधा देगा लोगों को? इसमें छोटा सा स्लीपिंग पॉड है, इसके अंदर एसी भी है, लेटने की व्यवस्था भी है, तो कैसे इसमें आराम मिलेगा लोगों को?
इसमें आराम मिलेगा लोगों को। इनकी इसकी बुकिंग होगी, इसकी बुकिंग होगी, बुकिंग में इसके अंदर लेटरिन बाथरूम सारी सुविधाएँ देंगी दी दी जाएँगी, नहाने धोने के लिए, बैठने के लिए सब व्यवस्था होगी। इसके अंदर जो भी बुकिंग होगी ट्रेन के टिकट के द्वारा बुकिंग हो जाएगी। घं चार घंटे, छः घंटे, बारह घंटे जैसे आप ठहरना चाहें वैसे आपको ठहराया जाएगा यहाँ पे।
अच्छा, इसमें रुक सकते हैं। अच्छा, इसमें एसी की भी व्यवस्था है, दो लोग इसमें आसानी से बैठ भी सकते हैं। फायर के भी इंतजाम है कि अगर कोई आग से संबंधित कोई चीज़ है। अच्छा, क्या लगता है यात्री इससे इससे यात्रियों को कितना आराम मिलेगा?
यात्रियों को इसमें बहुत आराम मिलेगा।
अपना जो भी ट्रेन आएगी, ठंडियों में भी, गर्मियों में भी सारी सुविधाएँ उनके लिए हैं। ठंडी में आराम से आदमी ले सकता है, गर्मियों में आराम से बैठ ले सकता है, कोई समय कोई दिक्कतें नहीं होंगी इसके अंदर।
तो देखिए, ये जो स्लीपिंग पॉड हैं ये तमाम यहाँ पर इस स्टोर रूम में रखे हुए हैं और इन्हें बहुत जल्द कानपुर सेंट्रल पर असेंबल किया जाएगा और इसके लिए जो यात्री हैं वो बुकिंग करेंगे, उसके लिए कॉस्ट पेड करेंगे और फिर छोटे-छोटे कंपार्टमेंट में एसी वाला मज़ा ले पाएंगे, क्योंकि इसमें एसी है, आपकी लाइट की व्यवस्था है, चार्जिंग की व्यवस्था है, मोबाइल, लैपटॉप सभी चीज़ें इसमें यात्री चार्ज कर सकते हैं और ये जगह कम घेरेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि जो वेटिंग रूम्स हैं उसमें जब संख्या बढ़ जाती है यात्रियों की तो फिर बहुत से यात्रियों को बाहर रुकना पड़ता है, अपनी गाड़ी का इंतजार करना पड़ता है। लेकिन जब ये छोटे-छोटे स्लीपिंग पॉड लग जाएंगे तो फिर यात्रियों की दिक्कत और समस्याएं कम हो जाएंगी और उन्हें आनंद भी आएगा। हालांकि अभी ये व्यवस्थाएं विदेशों में देखी जाती थी, लेकिन अब बहुत जल्द कानपुर सेंट्रल पर ये स्लीपिंग पॉड लगाए जाएंगे। कानपुर से वीडियो जर्नलिस्ट शारिक खान के साथ विकास धीमान, एबीपी लाइव।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।